देश से लेकर राज्य में और तमाम पूरे देश में शिक्षा की क्या स्थिति है वो तो पहले से ही जग जाहिर है। हालांकि इस दो साल के दरमियान में शिक्षा और चरमराई है। और अभी हम खड़े हैं पथरगामा, ये है गोड्डा जिला में पथरगामा ये ब्लॉक है और उसके अंदर हम रामपुर माल में खड़े हैं और ये एक उच्च विद्यालय यानी कि हाई स्कूल का ये परिसर है। आप दिखाएंगे बड़े बड़े अक्षरों में उच्च उत्क्रमित उच्च विद्यालय रामपुर यहाँ पर लिखा हुआ है। और यहाँ पर कुछ विद्यार्थी हैं, कुछ यहाँ से जो दूर जाते हैं पढ़ने के लिए वो बच्चे हैं हमारे साथ आज जुड़ेंगे और वो कुछ समस्या अपना लेकर के आए हैं, उनकी कुछ मांगे हैं। क्योंकि सुना गया था कि ऐसा कहा गया था कि कुछ जो हाई स्कूल हैं उनको प्लस टू उत्क्रमित करने के लिए, उनको कन्वर्ट करने के लिए यहाँ से सूची गई है और उस सूची में इस विद्यालय का नाम नहीं है। और इस विद्यालय के जो बच्चे हैं या आसपास के गांव के जो बच्चे हैं वो चाहते हैं कि इस विद्यालय को भी अगर प्लस टू कर दिया जाता तो यहाँ से लगभग दस से पंद्रह हज़ार की आबादी यहाँ पर पढ़ सकती, क्योंकि आसपास बहुत सारे ऐसे गाँव हैं जो कि बहुत दूर उनको पढ़ने जाना पड़ता है। यहाँ से प्लस टू की अगर बात करें तो पथरगामा जाना पड़ता है जो करीब दस किलोमीटर है और अगल बगल के तमाम गांव के बच्चे हैं वहाँ जाते हैं। सबसे पहली बात, ये जो हाई स्कूल का ग्राउंड है, इस हाई स्कूल को अप्रोच पथ नहीं है, यानी कि खेत में कीचड़ में होकर के बच्चे यहाँ तक पहुँचते हैं। और यहाँ पर बच्चों की क्या मांग है, कुछ यहाँ पर बच्चियाँ हैं, हम उनसे बात करेंगे। आपका क्या नाम है?
मोना भारती।
किस क्लास में पढ़ रही हैं आप?
इंटर में।
इंटर में। अभी कहाँ एडमिशन लिया आपने?
अभी एडमिशन लिए नहीं, मतलब इंटर किए।
अच्छा, अभी टेंथ टेंथ भी पास करके इंटर में गए।
हाँ एन जी पथरगामा से इंटर किए।
तो कितना दूर पड़ता है यहाँ घर से?
यहाँ से दस किलोमीटर।
दस किलोमीटर। तो कैसे जाती हैं दस किलोमीटर?
हाँ। यहाँ से साइकिल से आते हैं।
साइकिल से। आपका नाम?
अंगिका आनंद।
आप भी साथ में ही पढ़ती हैं? कौन से क्लास में?
टेंथ में।
अभी टेंथ में यहीं पढ़ रही हैं?
टेंथ का एग्ज़ाम दे दी।
दे चुके हैं, यानी कि अब एलेवेंथ में एडमिशन लेना है, इसी की आप लोगों को चिंता सता रही है। आपका?
सुप्रिया रानी।
आप भी सेम क्लास में हैं?
यस सर.
तो यहाँ पर जो बच्चियाँ हैं इसी विद्यालय से पढ़कर टेंथ इन्होंने पास किया है और अब प्लस टू की चिंता सता रही है कि गांव से दूर रहकर आखिर कहाँ पढ़ा जाए, क्योंकि इनका इनका स्कूल जो है प्लस टू जो है दस किलोमीटर यहाँ से दूर है। क्या नाम है आप?
मेरा नाम सर आदित्य कुमार आनंद है।
आप किस कक्षा में हैं अभी?
अभी सर हम इंटर मतलब इस बार फ़र्स्ट ईयर में हैं।
फ़र्स्ट ईयर।
तो हम लोगों को हम लोग यहाँ से सर बहुत अत्यधिक दूर रहने के कारण ऐसा मतलब हम लोगों के समाज में एक प्रवृत्ति भी बना हुआ है, चलो भाई लड़कों को तो किसी तरह से भेज दिया जाता है बाहर, लेकिन लड़कियों को बहुत तरह की अभाव है। जैसे ग्रामीण क्षेत्र है, यहाँ पे आपको ये बात जान के भी हैरानी होगी कि कई दिन तो ऐसा होता है कि लड़कियाँ स्कूल तक नहीं जा जा पाती हैं। लॉकडाउन में भाड़ा डबल हो चुका है। अब।
क्या बात सच्चाई है क्या ये?
हाँ सच्चाई है।
क्या लगता, क्या बोलते हैं गाँव देहात में क्या माहौल है कि दूर जाकर नहीं पढ़ना है?
नहीं।
टेंथ यहाँ से कर लिया, आप पढ़ाई ख़त्म।
हाँ।
ऐसा भी होता है। और ये
ऐसा भी होता है।
आइए ना मैडम आइए आप आगे आइए। एक यहाँ पर आ, आंटी जी हम उनसे ही बात करते हैं क्योंकि इनकी भी बच्ची होगी। आपका नाम?
हाँ सुनीता देवी।
क्या माहौल है गांव का?
माहौल सर यही है कि सब सुदूर गाँव है ना तो यहाँ बहुत होता है कि बच्चे जाना चाहती है गार्जियन है सब किसान है पैसा नहीं हो पाता है इसके चलते भी क्लास इन लोग का छूट जाता है।
हम्म। हम्म, यानी कि बहुत दूर पड़ जाता है प्लस।
हाँ दूर पड़ता है लड़की जात है। चाहते हैं पहले जो था ना हम यहाँ नए आए थे जिस टाइम तो वहाँ टेन क्लास अथी हाँ अष्टम तक ही था।
हम्म। अष्टम तक था। ये मिडिल स्कूल था।
हाँ मिडिल स्कूल था तो मिडिल स्कूल पढ़ के यहाँ का बच्चा का शादी कर दिया जाता जाता था छात्रा का।
यानी कि आठवीं पास करते थे यहाँ की बच्चियाँ शादी हो जाती थी। लेकिन उसके बाद जब ये उत्क्रमित हुआ हम्म
शादी हो जाती थी। जब उत्क्रमित हुआ तो टेन क्लास यहाँ से पास करके और उसके बाद फिर शादी हो जाता फिर लोग हाँ हाँ।
हम्म यानी कि जितनी सुविधा बढ़ती गई बच्चे उतना दूर तक पढ़ते गए और इसलिए चाहते हैं कि इसको बारहवीं तक कर दिया जाए।
बारहवीं तक हो जाने के बाद लड़की का भी एज अठारह हो जाएगा सर तो कोई दिक्कत नहीं होगा।
हम्म।
बाल विवाह से हम लोग रोकेंगे।
और यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस स्कूल तक पहुँचने के लिए सड़क नहीं है, क्या सच्चाई है?
हाँ हाँ सड़क नहीं है सर और बाउंड्री भी नहीं है।
तो कैसे आते जाते हैं? हाँ कैसे आते जाते हैं?
वही कच्ची सड़क से बहुत दिक्कत से आते हैं जाते हैं हम लोग इसलिए हम लोग क्या
तो, तो पढ़कर कुछ बनने का सपना है दिमाग में, क्या सोचे हो तुम? ऐसा बताओ, कुछ ऐसा कुछ सोचे हो कि पढ़ के ये बनना है, शिक्षक बनना है?
शिक्षक बनना। हाँ।
तो जब आप स्कूल या ऐसे कॉलेज जाएंगे नहीं पढ़ने, जैसे बोला आप बता रहे हैं कि दिक्कत होता है, तो कैसे सपना पूरा होगा?
इसीलिए तो हम लोग ये इस कदम उठाए हैं।
ये मांग उठा रहे हैं।
इसको लेकर सर एक और प्रथा एक तरह से बोल सकते हैं बाल विवाह।
हम्म।
अगर लड़कियां आईएससी फाइनल नहीं करेंगी तो स्वाभाविक है कि गार्जियन के ऊपर भी प्रेशर होता है कि इन लोगों का शादी ब्याह करा दिया जाता है।
यानी कि पढ़ाई पढ़ाई खत्म हो गया तो दूसरा विकल्प है शादी।
वही हो जाता है।
शादी लगा देता है यहाँ पर।
इस पूरा एरिया में आप कहीं से पूरा गांव भ्रमण करके भी पूछ सकते हैं कि ज़्यादातर लड़कियों की शादी टेंथ के बाद कर दी जाती है, क्योंकि गार्जियन के ऊपर समस्या भी होती है कि आखिर भाई कैसे खर्च उठाया जाए पूरा परिवार का, किसान परिवार के लोग हैं यहाँ पे।
बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा सरकार आप लगाते हैं और किस प्रकार से बेटियां पढ़ेंगी इसका इंतजाम लेकिन आप नहीं कर पाते हैं। तो ये वो बेटियां हैं जो पढ़ना चाहती हैं लेकिन यहाँ से 10-12 किलोमीटर इनका प्लस टू पड़ता है। तो ये गांव से और एक किसान वर्ग में होने के कारण ये वहाँ जा नहीं पाती। तो कैसे बेटियाँ पढ़ेंगी और कैसे बेटियाँ बचेंगी, ये एक अहम सवाल है। कुछ कहना चाहते हो बाबू सरकार से?
यस सर कि हम लोग के यहाँ पे प्लस टू कर दिया जाए उतना दूर हम लोग नहीं जा सकते। हम लोग के गार्जियन किसान है उतना पैसा नहीं हो पाता है हम लोग का क्लास छूट जाता है। किसी दिन गाड़ी छूट जाती है तो हम लोग नहीं जा पाते।
तो और तकलीफ भी होता होगा आने जाने में, मान लो किसी दिन चले भी जाते होंगे
यस सर गाड़ी छूट जाती है उस दिन प्रॉब्लम होता है गार्जियन घर पे परेशान हो जाते हैं वेट करते हम लोग टाइम पे नहीं आ पाते हैं।
तो कुछ मांग है क्या सरकार से, क्या चाहते हैं आप लोग बताइए?
हम लोग यही चाहते हैं कि यहाँ प्लस टू होना चाहिए।
ये वाला प्लस टू बन जाए।
हाँ।
अगर मान लो भाई कि ये प्लस टू बनता है तो कितने आबादी को ये प्रभावित करेगा, कितने लोगों को फ़ायदा होगा?
यहाँ पे तो सर मैं हमको लगता है कि यहाँ से तीन किलोमीटर दूर बिसाहा और उधर दुर्गापुर, इधर आप कलुहा, यहाँ से तीन किलोमीटर गांधीग्राम, माल निस्तरा, मतलब इस पूरा क्षेत्र का आप बोल सकते हैं कि दस किलोमीटर का रेडियस में जितना भी गाँव है सभी लाभान्वित।
हम्म। तो बच्चे यहाँ नामांकित हैं यहाँ पे जितने भी आप गाँव का नाम बताया
हाँ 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 जी बिल्कुल। यहाँ हाँ उन सभी गाँवों से बच्चा यहाँ टेंथ तक का पढ़ा पढ़ाई करने आते हैं।
चौदह सौ बच्चा यहाँ है। तो यानी कि चौदह सौ बच्चे हैं आसपास के जो भी तीन चार किलोमीटर के रेडियस में अगर तीन किलोमीटर इधर ले लें तीन किलोमीटर ले लें यानी कहें कि अगर ये आठ से दस किलोमीटर के रेडियस में तमाम बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं और इनकी मांग है कि जिस जिस प्रकार से तमाम कुछ स्कूलों को उत्क्रमित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और जैसे कि शिक्षा विभाग से हमने बात की अभी तो उन्होंने बताया कि उसके लिए नाम लिस्ट भेज भी दिया गया है। तो इन लोगों का मांग है कि रामपुर वाले का कि इस स्कूल को भी प्लस टू कर दिया जाए तो कम से कम चौदह से पंद्रह सौ बच्चे बच्चों को भटकना नहीं पड़ेगा, खासकर इन बेटियों को नहीं भटकना पड़ेगा जिसके लिए बड़े बड़े नारे आप लगाते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। क्या अंकल क्या नाम है आपका?
जी सुनील प्रसाद यादव।
बैठिए बैठिए कोई बात नहीं, बैठ के बात कर लेते हैं। तो जो बच्चे ये मांग कर रहे हैं कितना वाजिब है और क्या कहना चाहेंगे आपके जनप्रतिनिधियों से, सरकार से, किससे क्या कहना चाहेंगे आप?
सरकार से देखिए और यहाँ के जनप्रतिनिधियों से मांग ये है कि ये प्लस टू हो जाता है हाँ तो इस सुदूर क्षेत्र में यहाँ लगभग चार से पाँच पंचायत का बच्चा लाभान्वित है। मालनिस्तरा पंचायत, चिलरा पंचायत, बिसाहा पंचायत, इधर रानीपुर भी पंचायत है हाँ हाँ।
पाँच पंचायत में कितने गांव हुए आसपास अंदाज से?
गाँव आसपास सोलह सत्रह हाँ नहीं चालीस गाँव लगभग हो जाएगा।
चालीस गांव।
हम्म हम्म।
तो चालीस गांव के बच्चे यहाँ पढ़ने आते हैं।
हाँ तो उसमें चालीस गाँव का बच्चा नहीं आते हैं कुछ कुछ पंचायत का कम आता है हाँ लेकिन मालनिस्तरा, चिलरा, बिसाहा ये तीन पंचायत का तो रेगुलर बच्चा सब यहीं आता है तीन पंचायत का बिल्कुल बच्चा।
हम्म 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 यहाँ आता है। अच्छा।
और तो ये प्लस टू हो जाता है तो कल दिन यहाँ लड़की को तो खास करके सुविधा होगा ही हाँ उसके पीछे लड़का को भी सुविधा होगा जो बच्चा वंचित रह जाता है पढ़ने से हाँ।
अब सवाल उठेगा कि प्लस टू इनको क्यों बनाया जाए, तो हम आपको दिखाएंगे कि तमाम जो आप इसका रेडियस देख रहे हैं, क्षेत्र देख रहे हैं, तमाम कमरों को अगर आप गिनती कर लेंगे तो मेरे ख्याल से अगर कम से कम बीस कमरे तो ज़रूर होंगे यहाँ पर। क्या तो बीस कमरों वाला ये पूरा कैंपस है, हर तरह की व्यवस्था है, शौचालय है और जितना बड़ा ये रेडियस है, जितना बड़ा ये कैंपस है, इसको आप कॉलेज भी बनवा सकते हैं। सिर्फ प्लस टू की बात नहीं, अगर डिग्री की पढ़ाई भी करवाना चाहें तो आप यहाँ पर करवा सकते हैं। तो यह इन लोगों की यही मांग है और ये लोग सरकार से मांग कर रहे हैं। अगर आज हमारे बड़े पदाधिकारी अगर इस खबर को देख रहे हैं तो इन बच्चों के चेहरे को देख लीजिए, इनकी मायूसी देख लीजिए, इनकी मजबूरी को देख लीजिए। तमाम बच्चे इस आस में हैं कि अगर इस विद्यालय को प्लस टू करवा दिया जाए तो शायद इनका बेड़ा पार होने की संभावना है। बाकी आसपास के आपके जो आप कितने कितने उम्र के हैं आप अभी?
जी सर, अभी मेरा सत्रह वर्ष सत्रह वर्ष होने वाला है।
सत्रह होने वाला है। अठारह जब हो जाएगा तब मताधिकार के हो जाएँगे आप काबिल।
जी सर, you इस जैसे कि सर हम लोग
तो यूथ हैं अभी आप, लेकिन राजनीतिक तो आप देखते ही होंगे, आप नज़रिया आपका होगा।
जी सर।
तो जनप्रतिनिधियों को क्या कहना चाहेंगे जब आप आपके क्षेत्र में आते हैं लोग, आपके विधायक कौन?
जी सर, सबसे बड़ी खुशी की बात है कि हमारे युवा विधायक अमित मंडल जी युवा हैं, तो आखिर ये शिक्षा से संबंधित युवाओं का ही समस्या होता है, तो हम लोगों का भी पूरा विश्वास है कि हम युवाओं को वो बहुत अच्छी तरह से सुनेंगे से सुनेंगे हमें ऐसा भरोसा।
विधायक जी, ये वो लड़का है जो अपने पॉकेट में वो मोबाइल पर अपना लिस्ट लेकर के घूम रहा है, जिस पाँच स्कूल को आपने प्लस टू बनाने की प्रक्रिया शुरू की थी और उसका नाम अनुशंसा किया था और साथ ही आपने पोस्ट किया था, वो पोस्ट को दिखाएँगे आप। वो अपने जेब में लेकर के घूम रहा है इस आस से कि इस विद्यालय को भी की तरफ भी आप नज़र डालेंगे। आज Jillatop की टीम यहाँ इसलिए मौजूद है ताकि हम इनका माध्यम बन सकें और इनकी बात आप तक पहुँचा सकें। तो ये देखिए, ये मोबाइल पर आपका वो पोस्ट का स्क्रीनशॉट लेके घूम रहा है ये वो लड़का, और आप यहाँ देखिए कि इस इसी उम्मीद में है कि जिस प्रकार से आपने इन पांच विद्यालयों को भेजा है, अनुशंसा की है, तो इस विद्यालय का भी नाम इस सूची में जुड़े। यही ये यहाँ के जो छोटे युवा हैं, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, ये आपसे उम्मीद कर रहे हैं। तो तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अगर इस खबर के साथ अगर आपके कुछ भी आपके मन का जुड़ाव जुड़े, अगर लगे कि नहीं इनकी मांग वाजिब है, तो ज़रूर इस इनकी मांग को पूरा करने की कोशिश करें। धन्यवाद।